सावन के पावन महीने में उत्तर प्रदेश के ललितपुर से चौंका देने वाली वारदात सामने आई है। ललितपुर में एक shiv mandir से चोर शिवलिंग ही उठा ले गए। घटना ललितपुर के जाखलोन कस्बे में सोमवार की रात की बताई जा रही है। पुलिस ने बताया कि shiv mandir से अज्ञात चोर शिवलिंग चोरी करके ले गए। मंदिर में तोड़फोड़ और शिवलिंग को उखाड़ने के भी निशान मिले हैं। पुलिस मामले में शिकायत दर्ज कर चोरों को पकड़ने में जुट चुकी है। ललितपुर नगर के पुलिस उपाधीक्षक सीओ सिटी फूलचंद ने मंगलवार को बताया कि सोमवार की रात अज्ञात चोर जाखलौन कस्बे के एक shiv mandir से शिवलिंग चोरी करके ले गए। shiv mandir परिसर में जमीन की खुदाई के भी निशान पाए गए हैं, जिससे यह प्रतीत होता है कि शरारती तत्वों ने गड़े धन के लालच में यह हरकत की है। सीओ ने बताया कि अज्ञात चोरों के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई भी की जा रही है। वहीं इसी बीच गांव में अपशगुन की बातें भी तेजी से फैल रही हैं। लोगों को बात करते सुना गया कि सावन के महीने में मंदिर से शिवलिंग चोरी होने अपशगुन है। लोग यह भी कह रहे हैं कि भगवान शिव की नाराजगी भारी पड़ सकती है। बहरहाल पुलिस मामले को सुलझाने में जुट चुकी है। गांव के लोगों ने बताया कि मंगलवार सुबह जब भक्त मंदिर में पूजा करने पहुंचे तो उन्होंने मंदिर में शिवलिंग गायब देखा। मंदिर में शिवलिंग की चोरी की सूचना तुरंत पुलिस को दी गई। सावन का महीना होने के कारण रोजाना मंदिर पर जल चढ़ाने और पूजा अर्चना करने के लिए सैकड़ों की संख्या में भक्त आते थे। ऐसे में भक्त जल्द से जल्द शिवलिंग को वापस लाने की मांग कर रहे हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।